सब्सक्राइब कीजिए mechanic gyaan channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मैकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और मेरा यूट्यूब चैनल mechanic gyaan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे पास है JCB-3DX और दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या था आपने पिछले वीडियो में देख ही लिया होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप ट्रांसमिशन कैसा फिटिंग करते हैं। दोस्तों अगर आप ट्रांसमिशन फिटिंग करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा, आप ट्रांसमिशन फिटिंग करना सीख जाएंगे JCB-3DX का, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम ज़्यादा देरी न करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट एक छोटा सा इंट्रो के बाद। तो दोस्तों सबसे पहले हमें ट्रांसमिशन हाउसिंग में रिवर्सर्स क्लच हाउसिंग को फिटिंग करना है। तो दोस्तों देख सकते हैं इस प्रकार से आप रिवर्सर क्लच हाउसिंग को असेंबली फिट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, चलिए हम आगे बताते हैं। उसके बाद में दोस्तों हमें स्पेसर फिट करना है और उसके बाद दोस्तों हमें चावल बेरिंग जो कि एक कोन सबसे नीचे डालना है, उसके बाद में बेरिंग डालना है और उसके बाद दोस्तों उसके ऊपर एक कोन और डालना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको चावल बेरिंग को फिट करना है और देख सकते हैं ये नीडल रोलर बेरिंग जो कि इस आइडल गियर का है और आइडल गियर का जो कट वाला भाग है ये ऊपर की तरफ होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप फिट कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों फिर से हमें चावल बेरिंग को फिटिंग करना है। तो सबसे पहले दोस्तों हमें एक कोन सबसे पहले फिटिंग करना है, उसके बाद में फिर चावल बेरिंग, उसके बाद में फिर एक कोन, ठीक है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से फिटिंग हो चुका है। अब दोस्तों हमें मेन शाफ्ट को फिटिंग करना है। तो मेन शाफ्ट को फिटिंग करने के लिए दोस्तों सीधा सीधा मेन शाफ्ट को रखना है और हल्का सा जो हाउसिंग है क्लच हाउसिंग असेंबली, हल्का सा उसको पीछे हल्का सा उठाना है और उसके बाद में इस मेन शाफ्ट को फिटिंग कर देना है। तो देख सकते हैं दोस्तों कितनी आसानी से आप फिटिंग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये है दूसरा मेन शाफ्ट जो कि एक नंबर और दो नंबर का है और जो अभी हमने जो मेन शाफ्ट फिटिंग किया है वो तीन नंबर और चार नंबर गियर का है, ठीक है। तो एक नंबर और जो दो नंबर का फॉर्क है उस मेन शाफ्ट में हमें डायरेक्ट फिटिंग कर लेना है और फिटिंग करने के बाद दोस्तों हमें मेन शाफ्ट और शाफ्ट फॉर्क शाफ्ट इसको दोनों को एक साथ में हमें ट्रांसमिशन के बॉडी में फिटिंग करना है, ठीक है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से हमें फिटिंग करना है और मेन शाफ्ट फिटिंग करते समय आपको जो फॉर्क है उस फॉर्क का सेंटर मिलाकर एकदम सेंटर से फिटिंग कर देना है। तो दोस्तों देख सकते हैं इस प्रकार से आप JCB-3DX के ट्रांसमिशन का मेन शाफ्ट को फिटिंग कर सकते हैं। दोस्तों अब हमने यहाँ तक तो सब कंप्लीट कर लिया है दोस्तों, लेकिन सबसे बड़ी बात आती है यहाँ पे फॉर्क लगाना, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले देख सकते हैं आप तीन नंबर और चार नंबर का जो सेंक्रो असेंबली है जो फॉर्क में लगा हुआ है, लेकिन दोस्तों हमें क्या करना होगा, इस फॉर्क का जो रॉड है ये शाफ्ट है, इस शाफ्ट को हमें सबसे पहले बाहर करना होगा सेंक्रो और फॉर्क से, ठीक है।
तो चलिए देख सकते हैं हमने फॉर्क शाफ्ट को बाहर निकाल लिया है और सैंक्रो असेंबली और फॉर्क को एक साथ फिटिंग करना है तीन नंबर चार नंबर के हब में, तीन नंबर हब में, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको फिटिंग करना है। उसके बाद दोस्तों आपको देख लेना है कि जो ये फार्क किस प्रकार से कहाँ पे लगा है। दोस्तों ट्रांसमिशन फिटिंग करते समय सिर्फ इसी जगह पे दिक्कत आती है, वरना ट्रांसमिशन आप पूरा फिट कर लोगे आपको कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने सैंक्रो का जो फॉर्क है इस प्रकार से लगा दिया है और उसके बाद दोस्तों हमें फॉर्क का जो शाफ्ट है उसको अब होल मिलाकर डायरेक्ट उसको फिटिंग कर देना है, ठीक है। लेकिन हमें क्या करना होगा, फार्क का जो लॉक है उसका सेंटर मिलाना होगा और जो गियर का कॉलर है उसका भी सेंटर मिलाना होगा, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा हम उस साइड जाके आपको उस होल को दिखाते हैं, ठीक है। तो चलिए देख सकते हैं हमें हल्का हल्का ऊपर नीचे करके हमें जो फॉर्क का होल है और जो शाफ्ट का जो होल है उसका सेंटर मिलाना होगा और उसके बाद में हमें इस लॉक बोल्ट को टाइट कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों देख सकते हैं इस प्रकार से हमने फॉर्क को लॉक कर दिया है। अब दोस्तों हमें ऊपर साइड जो देख सकते हैं, ऊपर साइड में भी जिस जगह पे गियर शिफ्टिंग होता है, गियर का लीवर लगता है, उस जगह पे भी हमको गियर शिफ्टिंग आर्म को लगाना होगा। तो दोस्तों दोनों जो फॉर्क हैं दोनों फॉर्क में एक एक आर्म लगेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम एक आर्म को तीन नंबर और चार नंबर का जो शाफ्ट है उसमें फिटिंग कर देते हैं और देख सकते हैं ये होल देख रहे हैं, इस होल को सेंटर मिलाना है। उसके बाद में दोस्तों इस बोल्ट को अच्छे से लॉक कर देना है, ठीक है। तो चलिए हमने तीन नंबर और चार नंबर फॉर्क का लगा दिया है। उसी प्रकार से हमें एक नंबर और दो नंबर का जो शाफ्ट है उसका भी आर्म को लगाना होगा, ठीक है। तो चलिए हम इसे फटाफट टाइट कर लेते हैं, ठीक। दोस्तों आप अगर एक मैकेनिक हैं तो आप प्ले स्टोर से mechanic gyaan ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। उस mechanic gyaan ऐप में सभी टाइप के पार्ट कैटलॉग मिल जाएंगे दोस्तों, जैसे कि मशीनरी, सारे सभी टाइप के मशीनरी और सभी टाइप के व्हीकल, gear box और इंजन के पार्ट कैटलॉग मौजूद हैं। आप उस mechanic gyaan ऐप को डाउनलोड करके आप अपने काम को और भी आसान बना सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देख सकते हैं तो हमने दोनों जो गियर का आर्म है उस उसका जो लॉक नट है उसे हम अच्छे से टाइट कर लिया है, ठीक है। अब दोस्तों हमें देखना है जो फॉर्क है, फॉर्क का जो सॉफ्ट है इसमें जो न्यूट्रल पोजीशन के लिए एक बॉल स्प्रिंग और एक प्लग दिया होता है जो कि हमें इसको लगाना पड़ेगा। ये दरअसल होता क्या है दोस्तों, ये जो फॉर्क है इस फॉर्क को न्यूट्रल पोजीशन पे रखने का काम करता है, ठीक है। तो चलिए इस प्रकार से आपको भी लगा देना है, ठीक है।
चलिए इसके बाद हम दूसरा वाला भी लगा लेते हैं। तो देख सकते हैं एक हमने बॉल फिटिंग कर दिया उसके अंदर, और उसके बाद दोस्तों एक स्प्रिंग, और उसके बाद दोस्तों एक है उसका कैप, ठीक है। तो दोनों कैप को दोस्तों हमें अच्छे से टाइट कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, जो हमने अभी जो गियर का जो फॉर्क फिटिंग किया है उसमें उस फॉर्क को आप गियर लगाकर चेक कर सकते हैं। एक एक करके आप अगर चेक करना है तो कर लीजिए, ठीक है। फिलहाल हम इस ट्रांसमिशन में ऐसे कुछ किए नहीं हैं जो कि गियर ना लगे, क्योंकि आपको पता है हमने पिछले वीडियो में इस ट्रांसमिशन को क्यों ओपन किया था और सारा रीज़न बता दिया था हमने, और इस ट्रांसमिशन को ओपन करने का क्या मतलब था हमने सारा कुछ डिटेल्स में बता दिया है। अगर उस वीडियो को दोस्तों अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप आई बटन को क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, या इस वीडियो के नीचे उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हमने सारा कुछ कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना होगा, जो ऊपर का जो ट्रांसमिशन का कवर है इसे हमें अच्छे से क्लीन कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, चलिए हम आगे बताते हैं। इस ट्रांसमिशन के कवर को हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है और क्लीन करने के बाद दोस्तों हमें इसके अंदर लगाना है इनपुट शाफ्ट, ठीक है। चलिए हम सबसे पहले तो इसके अंदर इनपुट शाफ्ट लगा लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं इसमें एक शाफ्ट है, उसमें गियर, उसमें एक बेयरिंग लगा हुआ है और उसके बाद में इस इनपुट शाफ्ट को अंदर से फंसा देना है, ठीक है। हम इसे अगर देसी लैंग्वेज में अगर बोलना चाहे तो आप इसे टॉप शाफ्ट बोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अगर ऑयल सील चेंज करना हो तो ऑयल सील चेंज करके आप कपलिंग लगाकर चकनट को अच्छे से टाइट कर लेना है। चकनट के पहले एक वाइसर आता है दोस्तों, उसको भूलना नहीं है आपको, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर वो नहीं लगाते हो तो आपका जो इनपुट शाफ्ट है उसमें प्ले बहुत ज़्यादा आ जाएगा, आपका प्रॉपर चेकनट टाइट नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए हम थोड़ा सा वीडियो को स्किप करके उस चेकनट को अच्छे से टाइट कर लेते हैं। और देख सकते हैं दोस्तों हमने सारा कुछ वो कंप्लीट कर लिया है। अब उसके बाद दोस्तों हमें इस ट्रांसमिशन के ऊपर उस कवर को फिटिंग करना है। तो दोस्तों आपको वो रिंग का ध्यान रखना है, ट्रांसमिशन का कवर फिटिंग करते समय जो दो रिंग हमने दिखाया था दो होल के ऊपर, उसे अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। और दूसरा है रिवर्सर क्लच असेंबली, इसके ऊपर जो ओ रिंग लगे हुए हैं, ठीक है, उस ओ रिंग के ऊपर आप तो या अच्छे से ग्रीस लगा दें, ठीक है, या ऑयल लगा दें। और उसके बाद दोस्तों जो बैक कवर है, जिस जगह पे वो फिटिंग होगा ओ रिंग उस जगह पे, और जो शाफ्ट, जो आइडल गियर का जो शाफ्ट है उस जगह पे, और जहाँ टॉप शाफ्ट के ऊपर जो बेरिंग लगता है उस जगह पे, ये सारे जगह पे आपको ग्रीस लगा देना है, ताकि आप जब, जब कवर को फिट करो तो एकदम आसानी से मतलब आपका जो बैक कवर है ट्रांसमिशन में फिटिंग हो जाए, ठीक है। तो जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों हमने सारा कुछ कंप्लीट कर लिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इसे सीधा उठाकर हमें ट्रांसमिशन के ऊपर फिटिंग करना है, ठीक है।
दोस्तों इस कवर को फिटिंग करते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो कि हमने बताया था, रिवर्सर क्लच हाउसिंग का जो शाफ्ट है जिस पे ओरिंग लगना है, उस ओरिंग का, उस शाफ्ट का सेंटर हमें अच्छे से मिलाना है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सेंटर एकदम मिलना चाहिए, देख सकते हैं इस सेंटर को मिलाना है, बाकी तो सारे मिल जाएंगे, बाकी उस सेंटर को आपको एकदम अच्छे से मिलाना है ताकि ओरिंग ना कटे, ठीक है। तो जैसे कि देख सकते हैं हमने एकदम सही सही सेंटर को मिला लिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना होगा, हल्का हल्का जो ऊपर का कपलिंग है उस कपलिंग को हल्का हल्का घुमाना होगा, वो ऑटोमेटिकली अपने जगह पे कवर बैठते जाएगा, ठीक है। जैसे कि देख सकते हैं हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना होगा, जब हम इस कवर को फिटिंग करते हैं उस समय हमें न्यूट्रल रखना पड़ता है गियरों को, ठीक है। तो हमने सारा न्यूट्रल करके रखा हुआ है और हल्का हल्का आपको फ्लेंज को घुमाना है। देख सकते हैं आप अभी इस प्रकार से आराम से फिटिंग हो जाता है। तो जो ट्रांसमिशन का कैप फिटिंग करना तरीका है, आप हल्का सा उसका सेंटर मिला के रखना है और सेंटर मिलाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, हल्का सा कपलिंग, हल्का सा कपलिंग को इधर उधर घुमाना है दोनों साइड लेफ्ट राइट में, तो एकदम कवर आसानी से सेंटर टू सेंटर फिटिंग हो जाता है, ठीक है। तो अब दोस्तों देख सकते हैं सारा कुछ फिटिंग हो चुका है। अब उसके बाद दोस्तों इस जो ट्रांसमिशन के जो राउंड के बोल्ट है उसे अच्छे से लगा लेना है और उसके बाद दोस्तों उसे अच्छे से टाइट कर लेना है, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, दोस्तों देख सकते हैं जैसे कि आप ये शाफ्ट है हाइड्रोलिक पंप का। दोस्तों जब हमने ट्रांसमिशन को ओपन किया था तो ये हाइड्रोलिक पंप का जो शाफ्ट है इसका बेरिंग टूटा हुआ निकला था। आप इस वीडियो के पीछे वाली जो वीडियो में जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों ये हमने नया बेरिंग हाइड्रोलिक पंप के शाफ्ट में फिटिंग कर दिया है। अब दोस्तों डायरेक्ट हमें इसे ट्रांसमिशन के अंदर फिटिंग करना है और दोस्तों इससे हल, हल्की चोट मारनी है और इस शाफ्ट को फिटिंग कर देना है। और फिटिंग करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस बेरिंग के ऊपर कॉलर पे एक लॉक लगता है, उस लॉक को भी अच्छे से लगा लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम आगे चलते हैं और आगे क्या करना है, ठीक है। दोस्तों आप हमारे चैनल mechanic gyaan को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल कर लें ताकि सबसे पहले वीडियो आपको मिले। इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, जो बैक साइड का प्लेट है उस प्लेट को लगाना है। उसके बाद दोस्तों हमें चार्जिंग पंप भी फिटिंग करना है, ठीक है। और उसके बाद में हमें स्लोनाइट को भी फिटिंग करना है, ठीक है। हमने पिछले वीडियो में सारा कुछ ओपन करके बताया था कि कहीं कोई स्पेयर पार्ट्स में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, हमने सब कुछ खोल कर देखा था, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं था। बट दोस्तों अभी हमें एक एक करके वो सारे इस ट्रांसमिशन के अंदर फिटिंग करना होगा। तो जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों हमने कैप को फिटिंग कर दिया है। अब इस कैप के सारे बोल्ट को लगाकर इसे भी अच्छे से टाइट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा वीडियो को स्किप करके हम आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अब हमें चार्जिंग पंप फिटिंग करना है, लेकिन दोस्तों हमें इस ट्रांसमिशन को पहले घुमाना होगा। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं हमने ट्रांसमिशन को घुमा लिया है और दोस्तों देख सकते हैं इस जगह पे हमें चार्जिंग पंप को फिटिंग करना है दोस्तों। लेकिन चार्जिंग पंप फिटिंग करने से पहले हमें एक ओरिंग फिटिंग करना होता है, जो कि आप कॉलर देख पा रहे हैं, इस कॉलर पे फिटिंग करना होता है। और दोस्तों देख सकते हैं एक होल दिख रहा होगा आपको नीचे, और ये रहा चार्जिंग पंप, इस जगह पे भी एक होल है और इस जगह पे भी। तो ये दोनों होल जो है आपको मिलाकर लगाना है, ठीक है। जैसे कि देख सकते हैं चार्जिंग पंप में सबसे नीचे साइड में एक कट दिख रहा है ये वाली, और उसमें भी दिख रहा है, देख सकते हैं ट्रांसमिशन में भी दिख रहा है ये होल। तो ये दोनों होल को दोस्तों आपस में मैच करना है और उसके बाद दोस्तों आपको ओरिंग लगाकर चार्जिंग पंप को फिटिंग कर देना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों चार्जिंग पंप के सारे बोल्ट को अच्छे से टाइट कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों चलिए हम चलते हैं सोलोनाइट फिटिंग पे। दोस्तों चलिए सबसे पहले हम गियर लीवर को फिट कर लेते हैं, है ना। उसके बाद हम सोलोनाइट को फिटिंग करके दिखाएंगे। तो दोस्तों गियर लीवर को फिटिंग करने के लिए एकदम आसान है, आपको गैस्केट लगाना है, उसके ऊपर एनाबॉन्ड लगाना है और उसके बाद में आपको गियर लीवर को डायरेक्ट कॉलर मिलाकर फिटिंग कर देना है, ठीक है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं गियर लीवर के ऊपर में एक एडाप्टर दिख रहा है, इसके ऊपर जो पाइप लगता है वो ओवरफ्लो का पाइप होता है, ठीक है। वो ओवरफ्लो सोलोनाइट में जाके फिटिंग होता है। तो अभी चलिए हम इस जगह पे सोलोनाइट को फिटिंग करेंगे। तो दोस्तों सोलोनाइट फिटिंग करने से पहले हमें सोलोनाइट की गैस्केट लगानी होगी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये है सोलोनाइट की गैस्केट और ये रहा सोलोनाइट का बॉडी, मतलब पूरा ब्रैकेट, और उसके ऊपर है दोस्तों सोलोनाइट, ठीक है। तो ये गैस्केट को हमें अच्छे से फिटिंग करना है, इसमें एनाबॉन्ड वगैरह कुछ ऐसा ज़्यादा कुछ नहीं लगाना, अगर लगाना तो एकदम हल्के हल्के लगा सकते हैं, बट दोस्तों ज़्यादा एनाबॉन्ड का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। इसमें बारीक बारीक ये होल रहती है और होल जाम हो जाएगा तो दिक्कत बन जाएगी, ठीक है। और जैसे कि हमने कहा था कि सोलोनाइट में एक एडाप्टर लगा होगा ओवरफ्लो के लिए, देख सकते हैं पीतल का दिख रहा है, है ना ये, और ये इस जगह पे दोनों कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद में जो सोलोनाइड है, सोलोनाइड के ऊपर रॉड जो है उसके ऊपर कॉइल फिटिंग हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों हमने जो आज की इस वीडियो में ट्रांसमिशन फिटिंग करने का जो तरीका बताया है, क्या आप लोगों को समझ में आया या नहीं आया, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो दिल से लाइक कर देना। हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार की वीडियो लाते रहेंगे। हम फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।